और इस्राइल फिलिस्टीन विवास से जुड़ी हुई इस वक्त की एक और बड़ी खबर मिल रही है सौधी अरब में गाजा के लोगों से जबर्दस्ती विस्थापन की मांग को खारिश कर दिया है और इस्राइल की जमकर आलोचना यहां पर की है सौधी अरब के विदेश मन्तवाले ने गाजा में इसराइल के हमले की निंदा की और गाजा पर इसराइल द्वारक किये जा रहे है गोशना को अंटर राष्ट्री कानुन का उलंगन बता दिया इस्रेयल ने गाजा की लोगों को 24 घंटे में गाज़ा पट्टी खाली करने का आदेश दिया था और समय खत्म होने के बाद इस्रेयल की सेना गाजा में घुसकर ऑपरेशन कर रही है इस्रेयल की सेना ने हमास के ठिकाने को तबाह करने का दावा कर दिया जिसमें एक घर में जोरदार विस्पोट होता नजर आया जिसके बाद चारों तरफ धुआ पहल गया इतना ही नहीं इसरेल ने हमास के उस ठिकाने को तबाह करने के साथ ही हमास के दूसरे ठिकानों को मिट्टी में मिलाने की भी धंकी दे डाली साथ अक्तूबर को हमास के इसरेल पर ताबर तोड हमले के बाद इसरेल ने हमास को मिटा देने की गसम खाई इसलिए इसरेल की सेना ने हमास के ठिकानों को ढून ढून कर उन पर हमला करना शुरू कर दिया लेकिन आरोब लगा कि इसरेल के इन हमलों में गाजा के आम लोग भी मारे जा रहा हैं हाला कि इसरेल की सेना ने दावा किया कि गाजा के लोगों से उसकी कोई दुश्मन ही नहीं है इसलिए उसने इंसानियत के नाते उत्री गाजा के लोगों को बहां से निकलने की चेताव नहीं भी दी ताकि हमास से जंग में गाजा के मासूम लोगों पर आच ना आए इसरेल की सेना ने साफ किया कि उसकी लड़ाई चरम पंती संगटन हमास के खूखार लड़ाकों से है नकि गाजा के आम लोगों से गाजा के नागरिक उसके दुश्मन नहीं है इसरेल की सेना ने अपने बयान में दोटुक कहा कि वो हमास की तरह कुरूर नहीं है जो बेकसूर लोगों का खुन बहा है इसलिए उसने उत्तरी गाजा के लोगों को इलाका खाली करने को कहा है ताकि इसरेल की हमास से जंग में फिलिस्तीन के आम लोगों की बली न चड़े क्योंकि हमास और फिलिस्तीन दोनों में एक फर्क है। फिलिस्तीन के लोग अरब मुस्लिम हैं जो अपने लिए एक आजाद देश चाते हैं। दुनिया के सामने पी-ए यानी पैलिस्तीनियन अथॉरेटी उनका प्रतिनदित करती है। जिसे यूएन भी माननेता देता है। लेकिन हमास वहां का एक चरम पंती संगठन है। जिसका मकसद इसरेल को मिट्टी में मिलाना है। और अपने इस मकसद के लिए हमास बेरहमी की किसी भी हद तक जा सकता है। वो इसरेल पर रॉकेट गिराता है। उसके लड़ाके इसरेल में गुसकर सरेाम लोगों पर हमले तक करते हैं। हाला कि हमास और पैलिस्तीनियन अथॉरेटी दोनों का मकसद एक ही है। पिलिस्तीन के लोगों के लिए अलग देश बनाना जिसमें वेस्ट बैंक, पूर्वी यरुशलम और गाजा पट्टी जैसे इलाके शामिल होंगे। वेस्ट बैंक के कुछ हिस्से पर पैलिस्तीनियन अथॉरेटी का राज है। बाकी का इलाका इस्टीनियन अथॉरेटी के तरीके बिलकुल अलग है। अहां के राजधानी अलग देश में जोरदार प्रदर्शन किया है। जुरान उनकी पुलस कर्मियों से जड़ब भी हो गए। और उधर खबर ये भी है कि इस्टीन और इस्टीन और इस्टीन की जंग और जाता भीशन होने वाली है। खबर के मताबिक इस्टीन की सेना ने हिजबुला के ठेकानों को निशाना मनाते हुए लेबनान में भी हमले शुरू कर दिये। जबकि पहले ही गाजा में इस्टीन की पॉच कहर बरपा रही है। बताएगा कि इस्टीन की सेना ने अबना सिर्फ हमास बलकि लेबनान के चरंपंथी संगठन हिजबुला के खात्मे की भी कसम खाई है। और इतनी लाशें बिछेंगी कि गिनना मुश्किल हो जाएगा। ऐसा इसलिए क्योंकि गाजा गनी आबादी वाला इलाका है। अनुमान है कि गाजा के उस छोटे से इलाके में लाखों लोग रहते हैं। ऐसे में अगर इस्रेल की सेना वहां गुसी तो हमास के लड़ाकों के अलावा कई मासूम लोगों की जान भी जाएगी। और पुतिन का मानना है कि ऐसे लोगों की तादाद काफी जादा होगी जो जंग की वज़े से बे मौत मारे जाएंगे। युश तोचन निकदा ने उचित वले करिलने इंटेरेस पलेस्टिन्सकाव नरोदा। यही वज़े रही कि रूसी राश्टपती पुतिन ने नितनियाहू को धंकी भरे लेजे में ये साफ कह दिया कि वो किसी भी टीमत पर गाजा पर हमला न करें। लेकिन इसरेल के मीडिया के मताबिक नितनियाहू ने इसका भी तोड़ ढून लिया। खबर है कि गाजा में घुसकर हमास को जड़ से मिटाने की जिम्मेदारी इसरेल की पौच के एक खास टुकड़ी को सौप दी गई। जो अपने खुंखार रविये के लिए पूरी दुनिया में मशूर है। जो पहले गाजा में घुसकर इसरेल की सेना के लिए रास्ता खुलने का काम करेगी और फिर वहां फसे बंदकों को छुड़ा कर वापस इसरेल लाने के बाद ही रुकेगी। इस जंग में हिजबुल्ला हमास के साथ खड़ा है और दावा किया जा रहा है कि वो भी रह रहकर लेबनान से इसरेल पर रॉकेट दाग रहा है। और एक रोज पहले ही उसने वहां आस्मान से पर्चे गिराकर लोगों को बंकरों में जाने की चितावनी दी। जिससे अंदाजा लगाया जा रहा है कि इसरेल हमास का सर्वनाश करने के लिए गाजा पट्टी पर सबसे बड़े हमले की तयारी में। माना जा रहा है कि इसी वज़े से इरान उसे हिजबुल्ला का डर दिखा कर गाजा पट्टी पर बंबारी से रोकने की कोशिश कर रहा है। गैर आवश्य क्यात्रा करने से बचने को यहां पर कह दिया गया है। और इसरेल कि सेना गाजा पट्टी में घुसकर ऑपरेशन शुरू कर चुकी है। इससे पहले इसरेल ने गाजा के लोगों को 24 घंटे में गाजा खाली करने का आदेश जारी कर दिया था। और जिसके बाद गाजा के अलवदा में एक हॉस्पिटल में अफरा तफरी का माहल देखा गया। जो तस्वीरे वहाँ से सामने आई वो भी आपके टीवी स्क्रीन पर हम आपको दिखा रहे हैं। लेकिन 24 घंटे का अल्टिमेटम जो आप समाब्त होने पर है। और इसलिए माना ये जा रहा है कि अब जो इस्रेली सेना है वो गाजा में घुस चुकी है, ऑपरेशन शुरू कर चुकी है।